नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। एलजेपी आर के मुखिया Chirag paswan इन दिनों बिहार की सियासत में हॉटकेक बने हुए हैं। हर जगह उनकी चर्चा है, खास करके राजनीतिक गलियारों में अफवाहों, अटकलों और कयासों का बाजार उनको लेकर तेज है। कहा जा रहा है कि पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तीन सभाएं और उसके बाद बीजेपी के चाणक्य और केंद्रीय गृह मंत्री amit shah की पालीगंज में पिछड़ा अति पिछड़ा सम्मेलन से दूरी बहुत कुछ कहता है। Chirag paswan के मन में क्या कुछ चल रहा है और जिसकी कयासें लगाई जा रही है वो गलत नहीं है। इसी मसले पर हम बात करते हैं वरिष्ठ पत्रकार संजय वर्मा जी से और समझने की कोशिश करते हैं कि क्या सचमुच Chirag paswan के मन में बहुत कुछ चल रहा है और pm modi का हनुमान द्वंद्व में है कि कब पलटी मारें, कब उछलकर जो है महागठबंधन के खेमे में जाएं, उस वक्त का इंतजार कर रहा है। संजय जी,
Chirag paswan की अहमियत महागठबंधन यानी इंडिया ब्लॉक और एनडीए दोनों को आवश्यकता है। Chirag paswan नरेंद्र मोदी की तीन सभाओं में, या फिर बेतिया का हो, औरंगाबाद का हो, या फिर अन्य जगह का, या फिर आज की बात कर लें amit shah के रैली में, तो चारों रैलियों में उनकी अनुपस्थिति बहुत कुछ कह देती है। उनकी अनुपस्थिति यह बात क्लियर कर देती है कि जो एनडीए कहा जा रहा है, जो, जो पार्टी 400 पार की बात कर रही है, जिसने अपनी प्रथम सूची आज से 15 दिन पहले एक सौ पंचानवे कैंडिडेट का जारी किया था, वहाँ कहीं ना कहीं गड़बड़ है। एक सौ पंचानवे की जो सीट का जो अनाउंसमेंट हुआ उसमें बिहार का ध्यान नहीं रखा गया। आज भी बिहार के अंदर असमंजस की स्थिति है। बताया जाता है कि nitish kumar और भाजपा, इन दोनों ने अपनी अपनी सीटें तो बांट ली। जहां जनता दल यू 16 लड़ेगी वहां भाजपा 17 लड़ेंगी, लेकिन उनका जो एलाइज पार्टनर है, अहम पार्टनर Chirag paswan, upendra kushwaha, जीतन राम मांझी, इन लोगों को एक तरह से जो है ना बीच में छोड़ दिया गया है। बीच में छोड़ दिया गया इसलिए मैं कह रहा हूं कि nitish kumar इन दिनों लंदन के दौरे पे हैं। लंदन दौरे से पहले उनके जो दूत हैं, जब पटना से दिल्ली गए नीतीश के साथ, तो वो amit shah के साथ बैठकर आपस में उन दोनों ने बंटवारा कर लिया और वो लंदन चले गए। अब सवाल यह है कि वो दोनों लड़ेंगे तो उसके हिसाब से उन दोनों के बीच टोटल 33 सीट बंट जाती है, फिर बचता है 7। अगर बात करें तो जीतन राम मांझी को जब पार्टी में लिया गया था, मतलब एनडीए में, तो उनके साथ जो बताता है कि 3 एमपी की सीट और एक राज्यसभा, ये तय हुआ था। upendra kushwaha को 3 सीट ये तय हुआ था और chirag paswan को जो पिछली बार जो जीती हुई सीटें थी 6 सीट, वो और प्लस एक राज्यसभा, ये बात हुई थी एनडीए में। और तभी इन लोग जो है सो upendra kushwaha ने, आपने देखा होगा कि नीतीश की पार्टी को छोड़कर अपनी पार्टी बनाई और अपनी पार्टी बनाकर वो एनडीए के पार्ट बने। हालांकि पहले भी, भी, भी वो केंद्रीय मंत्री रहे थे, फिर आने जाने का क्रम रहा, लेकिन हालत क्या है, इसको आप सीधा सीधा दगाबाजी या धोखाबाजी भी कह सकते हैं, अपने एलाइज पार्टनर को भरोसे को जो है तोड़ना कह सकते हैं। ये एलाइज पार्टनर में जो अविश्वास का माहौल है, ये अविश्वास का माहौल ऐसे ही तो क्रिएट नहीं हुआ। अब आप कह रहे हैं कि chirag paswan नहीं थे प्रधानमंत्री की रैली में या फिर आज amit shah की रैली में, तो उपेंद्र भी नहीं थे, फिर मांझी भी नहीं थे, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि भाजपा जानबूझकर उन लोगों को साइडलाइन में बिठा दिया है? इसको इस रूप में क्यों नहीं माने?
आप क्या कहना चाहते हैं? जैसे कि आपने वर्ड यूज किया कि नीतीश जी जो है इन लोगों को बीच में छोड़कर विदेश चले गए हैं, तो बीच में छोड़ के चले गए हैं या मझधार में कश्ती पर बैठा करके मझधार में डूबने के लिए छोड़कर चले गए हैं?
भैया मझधार में ही छोड़ दिए हैं, नाव यहाँ है, पतवार लंदन में है। अब वो पतवार लंदन से जब आएगा तब जो है नाव का परिचालन शुरू होगा, तब तक तो परिचालन स्टॉप हो गया। अब वो जो नाव का परिचालन होगा, जो समझ रहे हैं मैं हूँ मैं, ऐसा तो कहा जाता है कि उनका लंदन का दौरा कंप्लीट 11 तारीख को हो जाएगा।
नहीं, तब तक तो लहरें बहा के ले जाएगी मतलब नाव को।
क्यों नहीं सुनामी हो सकता है, इसमें सुनामी हो सकती है। आप जो है chirag paswan जो बिहार के अंदर उनकी जाति की जनसंख्या यादव और मुसलमान के बाद तीसरे स्थान पे आता है पासवान यानी दुसाध। जातीय जनगणना के अनुसार वो जो है कि नहीं, बिहार में जो है तीसरी बड़ी आबादी, बड़ी ताकत है, 5.76% है। और उतनी बड़ी आबादी को जो है सो रहनुमाई करने वाला Chirag paswan, और साथ साथ Chirag युवाओं में भी काफ़ी पॉपुलर हैं। Chirag जो है बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, तो उसके माध्यम से उन्होंने और भी अतिरिक्त जो समूह है उन समूहों में भी अपनी लोकप्रियता हासिल की है। इसलिए उनकी अपने स्वजातीय वोट तो हैं ही उनके साथ, उसके अलावा भी और भी वोट है। लेकिन जो उनके साथ जो हो रहा है, मुझको जानकारी मिली है, मैंने पहले ही कहा कि उन दोनों ने मिलके बांट लिया तैंतीस, सात में क्या होगा अब समझ लीजिए बात। इनकी पहले से जीती हुई सीटें छः है, तो अगर छः भी छः इनको देंगे क्या? नहीं देंगे। upendra kushwaha को तीन गज मतलब उन्होंने किया था प्रॉमिस, देंगे क्या? नहीं देंगे। रहा उनको मांझी को कहा था देंगे क्या, तो सुनने में जो आ रहा है कि मांझी को एकमात्र गया की सीट देने की बात हो रही है। upendra kushwaha लड़ना चाहते हैं काराकाट से, उनको भी कहा जा रहा है कि ये काराकाट की जो सीट है वहाँ से जदयू का महाबली सिंह आज का वर्तमान सांसद है, तो आप nitish kumar से बात कर लें। ये इस तरह से उपेंद्र भी अधर में। अब आइए इनके बारे में, इन पर काफ़ी दबाव बनाया गया कि आप और पशुपति कुमार पारस दोनों एक साथ हो जाएं। आप जानते हैं पारिवारिक झगड़ा कितना कठिन होता है, किन परिस्थितियों में पारस जी ने रामविलास पासवान के बेटे के साथ जो कुछ भी किया वो सब जानता है। एक तरफ chirag paswan अपने पिता के साये से महरूम हो गए और दूसरी तरफ देखिए ये जो राजनीतिक लिप्सा इतनी कि पशुपति कुमार पारस ने उनका पूरा लुटिया डुबो दिया, सारे के सारे एमपीज को लेकर के वो चले गए, सिर्फ मंत्री बनने के लिए उन्होंने लोजपा का जो झोपड़ी था उस झोपड़ी में आग लगा दिया। अब बताइए कि वो जो झोपड़ी जल गई,
नहीं तो गलत क्या किया? मोदी जी भी तो यही कर रहे हैं।
भाई मोदी जी क्या कर रहे हैं, एक सवाल बने, सुचिता की मैं बात कर रहा हूं। आखिर पशु कुमारी पारस की पहचान रामविलास पासवान से थी या फिर रामविलास पासवान की पहचान ये पारस के साथ थी? रामविलास पासवान के अन्य भाई रामचंद्र पासवान, उनकी पहचान रामविलास पासवान से थी या फिर जो है रामचंद्र पासवान की? कहने का अर्थ कि जो है रामविलास पासवान के गुजरने के बाद उनके साथ जो कुछ बर्ताव हुआ, या तो दिल्ली का उनका जो है छीना गया बंगला, जिस बंगले में उनकी यादें समेटी हुई थी, उसके साथ जो कुछ भी हुआ, या फिर इनको अलग अलग कर दिया गया, अब इन सारी बातों के बीच भाजपा ये चाह रही थी कि चचा भतीजा मिल जाए, ये कैसे संभव है? आधार तो Chirag paswan के पास है और आप आधार को और आधार और जनाधार को कह रहे हैं कि व्यक्ति विशेष के आगे आप घुटना टेक दो, यह काम कराने का काम कर रही है भाजपा, तो कैसे Chirag paswan जो है घुटना टेक देंगे? और Chirag paswan, मैंने कहा, एकमात्र जो है सो ऐसे व्यक्ति हैं जिनके पास आधार भी है अपने जात का भी और अन्य जातियों का जनाधार भी है, और इसको इग्नोर करके ये जो भाजपा चाह रही है दूसरा खेल खेलना, मतलब यूज एंड थ्रो तो हर दिन करते रही है Chirag paswan के साथ। पिछले चुनाव में उन्होंने क्या किया, nitish kumar को डैमेज करने के लिए जो दूसरी बड़ी पार्टी थी उसको तीसरी बड़ी पार्टी बनाने में उन्होंने यूज कर लिया, सारे जगहों पे उन्होंने उम्मीदवार खड़ा कर दिया।
संजय जी, Chirag paswan के साथ जो कुछ भी हो रहा है, आप लगता है कि बहुत आहत हैं। ये बताइए कि जो Chirag paswan हैं वो तो प्रधानमंत्री के हनुमान हैं, तो फिर दिक्कत क्या है? हनुमान तो कुछ भी कर सकते हैं।
हनुमान हैं तो हनुमान लंका में आग भी लगा दे सकते हैं, इस बात को गौर कीजिए। हनुमान जो है, आपने देखा होगा रामायण के हनुमान का, जब उसका मूड बौड़ाया गरमाया तो फिर उसने पूर्व
लंका में मतलब दुश्मन के मतलब किले में आग लगाया ना।
जी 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 नहीं, हनुमान जहां रहेंगे, जहां गुस्सा आएगा उस लंका में आग लगा देंगे।
हाँ?
इसलिए यह मत भूलिए, उन्हें छह सीट की जगह दो सीटें दी जा रही है। अब बताइए वो क्या करेंगे, क्या उपाय है? जबकि जो मेरी जानकारी है उनका कोई सम्मान नहीं। आप इसको दूसरे रूप में लीजिए, वो जो रैलियों में प्रधानमंत्री या गृह मंत्री की रैलियों में जो नहीं गए, संभव है कि उनको आमंत्रित नहीं किया होगा, बुलावा नहीं आया होगा। जो सम्मानजनक सीटें की बात की जा रही है, हमको तो लगता है उनके साथ व्यवहार भी सम्मानजनक नहीं हो रहा है, तभी तो रैलियों में अनुपस्थित हैं Chirag paswan. अदरवाइज क्या वजह है? कोई बुलाएगा हनुमान, हनुमान आ, आ, को बुलाएगा और राम और हनुमान नहीं जाए, ऐसा तो संभव नहीं है, कतई संभव नहीं है। इसका मतलब है कि राम बुला नहीं रहे, हनुमान जा नहीं रहे।
ऐसा भी तो संभव है कि हनुमान अपनी पूंछ में तेल उल लगा करके पूरे तैयार हों कि बस जैसे ही मौका मिलेगा हम आग लगाएंगे।
भाई ये तैयारी तो हर के तरफ से है। आपने जो है अपनी तरफ से एक तोता और मैना मिल जाता है और सोचता है कि दूसरे को हम जो गिलहरी बना दें, तो ऐसा कैसे चलेगा? आप और नीतीश दोनों सेट हो गए। अरे भैया, आपका पिछले साल पिछले चुनाव में रामविलास जी थे और रामविलास जी ने को आपने छः सीटें दी और उनका जो है स्ट्राइक रेट क्या रहा, छः के छः जीत गए। जनता दल यू को आपने दिया कितना, सत्रह, और उसमें से उसने सोलह जीता, तो उसका, उसका स्ट्राइक रेट रहा नाइन्टी परसेंट। आपने आपने जो लड़ा वो सारी सीटें जीत ली। तो अगर स्ट्राइक रेट देखें तो आपका, आपसे, आप सबों से बढ़िया था। फिर ऐसा नज़रअंदाज करना ये क्या मतलब है?
तो फिर अगला आदमी भी तो सोचेगा ना। लोजपा रामविलास जी की पार्टी के नाम से जो पार्टी है वो पार्टी आगे सरवाइव करे, आगे का भविष्य देखे, इससे इससे को, कोई इनकार कर सकता है क्या? या भाजपा रोक देगी क्या उसको? अगर पार्टी को विस्तार करना है,
नहीं, आप ये बताइए ना, हनुमान जी क्या करने वाले हैं, Chirag paswan जी क्या करने वाले?
देखिए, हनुमान जी का बाएं से भी स्वागत, बाएं से भी स्वागत है, दाएं से भी स्वागत है, लेकिन यहाँ जो हैं वो अनकंफर्टेबल हैं, मतलब यहाँ उनको खटमल काट रहा है। यहाँ जो है उनकी खटिया में खटमल ढुका हुआ है और वहाँ जो है उनके लिए पलंग बिछा दिया गया है। पलंग इन द सेंस कि जो छः सीटें आप जीत चुके हैं वो तो सीटें ले ही लें, दो सीटें और देता हूँ, मतलब बिहार के अंदर उनको आठ सीटों का ऑफर है और उसके साथ यूपी में भी दो सीटें जो आपकी पसंद की है वो ले लें। तो अब Chirag जी क्या करेंगे आप स्वतः समझ लीजिए।
Chirag जी क्या करेंगे? स्वतः मैं समझ रहा हूं कि अगर हमें बांटना ही है तो मैं तो पूरे भारत में बांट दूं सीटें, आप लेने के लिए तैयार हैं?
क्यों नहीं?
हाँ?
अगर आप ऑफर कर रहे हैं तो ऑफर से कोई डिनाई करेगा क्या?
क्यों नहीं करेगा?
क्या है डिनाई करेगा भाई?
ऑफर, ऑफर कोई ऐसे ही थोड़े कर देता है।
हाँ,
आप ये बताइए कि महागठबंधन, मेरे पास जो खबर है कि महागठबंधन के लोग Chirag paswan को आप विश्वासी कह रहे हैं, कह रहे हैं चुनाव जीतेगा, हनुमान है, पता नहीं कब कूद करके जाके राम के गोद में बैठ जाएगा।
तो यह अविश्वास तो उनको नीतीश पर होना चाहिए था। उनके साथ भी उन्होंने सत्रह महीने सरकार चलाई, उसके पहले भी नीतीश जी के साथ उन्होंने सरकार चलाई, तो उस समय नीतीश जी के प्रति क्यों नहीं अविश्वास हुआ था जो आज Chirag पर अब अविश्वास कर रहे हैं? अरे राजनीति है, विश्वास और अविश्वास का सवाल क्या पैदा होता है? आप ज़्यादा से ज़्यादा सीटें सीटें दे रहे हैं Chirag paswan को, और Chirag paswan को भाएगा, निश्चित तौर पर भाएगा, आपका ऑफर भा रहा है। उनके प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी का मैं सुन रहा था, सुबह ही सुन रहा था, उन्होंने स्पष्ट कहा कि जो है सो पहली बार तो भाजपा से हमारा चल रहा है, अगर कोई कुछ हुआ तो मैं कठोर फैसला लूँगा। इसका अंदाज़ा समझ लीजिए। और Chirag का जहाँ तक सवाल है, Chirag अगर भाजपा की तरफ से चले गए कांग्रेस राजद की तरफ, तो भाजपा जो बिहार में चालीस का दम भर रही है वो आधे से भी नीचे गिर जाएगी, ये पक्का मान लीजिए।
इसकी संभावना कितनी है?
हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट। फिर वो जो नया समीकरण बनेगा, आप जोड़िए, अगर समीकरणों के हिसाब से और जाति के हिसाब से ही, परसेंटेज के हिसाब से ही अगर राजनीति होती है तो आप जरा जोड़िए बढ़िया से। यादव कितना परसेंट? फोर्टीन परसेंट की सेवनटीन परसेंट?
फोर्टीन परसेंट।
फोर्टीन परसेंट। मुस्लिम कितना परसेंट? तो कितना हुआ?
और ये Chirag paswan का सात परसेंट कितना हुआ? चालीस परसेंट। विगत चुनाव में नरेंद्र मोदी को ऑल इंडिया में कितना परसेंट वोट आया था? थर्टी एट परसेंट। उसके पहले कितना आया था 2014 में? थर्टी वन परसेंट। तो आपको तो साफ साफ पिक्चर तो बिल्कुल साफ है। हनुमान जी अगर बौड़ा गए, गर्म हो गए, तो फिर पूरा लंका सर्वनाश कर देंगे।
तो बीजेपी के लिए संजय जी संदेश दे रहे हैं कि अब भी वक्त है, चेत जाओ, हनुमान को गले लगा लो, वरना हनुमान को गुस्सा आएगा तो आपकी लंका में आग लगा देगा, और जिसकी संभावना बहुत ज़्यादा है संजय जी के मुताबिक। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स कर अपना बहुमूल्य विचार और सुझाव जरूर दें। धन्यवाद।